चलिए दोस्तों पैटर्न मिल गया है जिसका हम लोग इंतजार कर रहे थे। कहाँ से कर रहे थे? जब मार्केट यहाँ पे आया था तभी से कर रहे थे। उसके बाद देखिए हम लोग सेलिंग में ही थे, लेकिन अग्रेसिव सेलिंग में नहीं थे और रेजिस्टेंस पे सेल करके हम लोग सपोर्ट पे बाय करने का कोशिश कर रहे थे। और अब देखिए यहाँ पे जो पैटर्न बना है सबको दिख रहा होगा। ये पैटर्न के बारे में मैंने आपके साथ मल्टीपल टाइम डिस्कस भी किया है, लेकिन देखिए कॉपी बुक नहीं बना है और एक अच्छा कन्विंसिंग पैटर्न नहीं बना है जैसा बनना चाहिए था। लेकिन देखिए जब पैटर्न बन गया तो trade तो लेंगे ही, उसमें क्या होगा कि हम लोग थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग का जल्दबाजी करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो पैटर्न बना है, यहाँ पे ये देखिए आपका inverse head and shoulder pattern बना है। क्या इसमें टारगेट बनेगा वो भी मैं आपको डिस्कस करूंगा, लेकिन इस चीज़ को समझिए कि मान लीजिए कि ये पैटर्न आपका एक अच्छा एक्टिवेट नहीं होता और एक अच्छा टारगेट नहीं मिलता है और एक स्टॉप लॉस भी देता है, तो हमें क्या बेनिफिट होगा। Because देखिए हम इस प्रकार के ट्रेंड को फॉलो करते हैं, छः सात बार में हमें अच्छा प्रॉफिट होता है और एक दो बार में लॉसेस भी होते हैं, कभी-कभी trade नहीं भी चलता है। जैसे कि यहाँ पे देखिए ये trade चला, इससे पहले वाले भी बहुत सारे trade चले थे, ये पूरा एक अच्छा मूवमेंट मिला था। तो एक बड़ा बड़ा मूवमेंट अगर 400, 500, 600 पॉइंट का अगर कवर कर लिया हमने, उसके बाद अगर यहाँ पे अगर कोई अगर मोमेंटम अगर लॉस भी होता है तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मार्केट में अभी trade दे रहा है बाइंग का तो हम बाइंग ही करेंगे। ऐसे हमारा जो व्यू है थोड़ा सा बेरिश है, लेकिन मार्केट में अगर बुलिश सेंटीमेंट आ रहा है, यहाँ पे देखिए ये जो ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम था अगर यहाँ पे शॉर्ट था तो यहाँ पे उसके बाद फिर देखिए ये एग्जिट यहाँ पे देखिए यहाँ पे दिया है, ये डबल कैंडल जब यहाँ पे बन गया मूविंग एवरेज के ऊपर दो कैंडल ग्रीन, तो अब यहाँ पे क्लोज हो गया और यहीं से हमारा बाय एंट्री भी बना है। देखिए बाय एंट्री क्यों बना है उसका भी लॉजिक समझिए। ये जो inverse head and shoulder pattern बना, इसका हम लोग एक्यूमुलेशन जोन यहीं से स्टार्ट करते हैं। ये जो आपका पैटर्न बनना स्टार्ट होता है तो यहाँ से बुलिश कैंडल बन गया और बुलिश कैंडल के ऊपर ही trade हो गया और इस लो का स्टॉप लॉस हो गया। स्टॉप लॉस देखिए, स्टॉप लॉस का लॉजिक इसलिए अच्छा दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे भी सपोर्ट लिया था, फिर यहाँ पे भी सपोर्ट ले लिया, तो ये एक सपोर्ट एरिया हो गया। तो यहाँ पे और एक फॉल्स ब्रेकडाउन हो गया, तो inverse head and shoulder pattern में ही होता है। अब देखिए टारगेट इसमें अग्रेसिव नहीं बन रहे हैं क्योंकि टारगेट वन हमारा ये जो रेजिस्टेंस लाइन है, यहाँ से अगर अच्छा पैटर्न बनता ना तो एक अच्छा हमें टारगेट मिलता, लेकिन नहीं बन रहा है तो कुछ नहीं कर सकते हैं, मार्केट के साथ चलना चाहिए। तो यहीं से एंट्री हमारी बन चुकी है और टारगेट वन यहीं पर रहेगा, ये जो रेजिस्टेंस है 17,200 के आसपास में। और उसके बाद टारगेट टू हमारा रहेगा, ये जो पूरा जो ये पैटर्न का टारगेट आ रहा है ये लेवल तक आ रहा है, ये जो लास्ट वाला जो हमारा होल्ट वाला जोन था, तो यहाँ तक का 17,350 400 तक का एक टारगेट बन रहा है। देखिए banknifty के आवरली चार्ट में भी सेम टाइप का स्टोरी है जैसे निफ्टी में है, थोड़ा सा ज़्यादा इसमें बेरिशनेस था, लेकिन ये वोलेटाइल ज़्यादा होता है तो कभी ज़्यादा बेरिश हो जाता है, कभी ज़्यादा बुलिश हो जाता है। लेकिन जो मेन ट्रेंड था वो देखिए डाउन ट्रेंड था और अब ये डाउन ट्रेंड यहाँ पे ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे तो ये टाइम पास करेगा या फिर जैसे कि हमारा पैटर्न है तो यहाँ पे inverse head and shoulder pattern है, तो इसके अकॉर्डिंग, और ये जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया था मैंने आपको बताया था कि सपोर्ट ब्रेक करने के बाद इस टाइप का बाइंग का पैटर्न नहीं बनना चाहिए यहाँ पे, तो बार बार बाइंग का पैटर्न बन रहा है तो अब ऊपर की तरफ एक बाउंस देगा, उसके बाद जहाँ भी जाना होगा जाएगा। तो जो बाउंस का टारगेट इसमें भी सेम टाइप से है, ये जो रेजिस्टेंस है ये हमारा फर्स्ट टारगेट हो जाएगा और सेकेंड टारगेट ये जो सप्लाई जोन था यहाँ पे जो रुका हुआ था मार्केट, यहाँ तक का सेकेंड टारगेट होगा। तो यहाँ से मान लीजिए कि आपको 800 से 1000 पॉइंट तक के ऊपर की तरफ के मूवमेंट मिलेंगे और इसमें स्टॉप लॉसेस थोड़े बड़े बन रहे हैं, तो इसमें आपको छोटे-छोटे स्टॉप लॉस जो मैंने रूल बताया है उसके अकॉर्डिंग आप फॉलो कर सकते हैं, या फिर आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा तो उसके बारे में भी मैं वीडियो में बता दूँ।